Hello student, good morning, Jai Swaminarayan. Today we will learn about unit number 3 cryptography and public key infrastructure के अंदर हम लेक्चर नंबर थ्री में स्टडी करेंगे। 2.2 का टॉपिक है और उसका नाम है PlayFair cipher. ओके, तो what is PlayFair cipher technique, इसका यूज क्रिप्टोग्राफी में क्यों यूज़ होता है, किस लिए यूज़ होता है, इस टेक्निक को हम कैसे यूज़ करते हैं। So in this previous lecture मैंने आपको सीजर CIPHER TECHNIQUE के रिलेटेड बताया था। उसमें कोई रूल्स नहीं था, सिंपली हम मैसेज को कैसे कन्वर्ट करते हैं plain text to cipher text में, मैं, वो मैंने आपको बताया था। पर ये टेक्निक है वो, ये जो PLAYFAIR TECHNIQUE है वो थोड़ी अलग है, क्योंकि इसमें हम जो भी एग्जाम्पल लेते हैं, यानी कि जो प्लेन टेक्स्ट और कीवर्ड लेते हैं, वो हमें रूल्स के हिसाब से हमें फॉलो करना होता है। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट कि PLAYFAIR CIPHER। तो PLAYFAIR CIPHER क्या है? तो एक सब्स्टिट्यूट टेक्निक है। क्या है? एक सब्स्टिट्यूट टेक्निक है। ओके, उसमें बहुत सारे मीन्स के रूल्स है, उसे हमें फॉलो करना होता है और उस रूल के हिसाब से हमें जो हमारा जो कीवर्ड है, यानी कि जो एग्जाम्पल है, वो उसे हमें सॉल्व करना होता है। ओके, और उसमें बहुत सारी जो चीज़ें होती है वो गिवन एंड कंप्यूट होती है। ठीक है, तो अब आप सोच रहे होंगे कि गिवन में क्या क्या आएगा, व्हाट इज गिवन। ओके, तो गिवन में सपोज कि जो हमारा मैसेज है, ओके, और जो कीवर्ड है वो गिवन है। क्या है ये जो है वो क्या है, गिवन है। So what is given, okay, what is given. तो सबसे पहले यहाँ पे मैं एक मैसेज ले लेती हूँ। हमारा जो मैसेज है वो जाज है और जो कीवर्ड मैंने लिया है वो मोनार्ची है। ओके, तो व्हाट इज गिवन, तो मैंने आपको बताया कि मैसेज और जो कीवर्ड है वो गिवन है। ओके, तो अब मैसेज का मीनिंग क्या होगा, इससे हम गिवन क्यों बोलते हैं? तो सिंपली ये जो हमारा मैसेज है वो प्लेन टेक्स्ट है। ओके, और इस प्लेन टेक्स्ट को हमें PLAYFAIR TECHNIQUE थ्रू हमें CIPHER TEXT में कन्वर्ट करना होता है, उसे हम मीन्स के गिवन कहते हैं, यानी कि मैसेज कहते हैं। यानी कि हमारा जो प्लेन टेक्स्ट मैसेज है उसे हमें PLAYFAIR TECHNIQUE through CIPHER TEXT में कन्वर्ट करना होता है। Okay, next what is keyword. Okay, तो कीवर्ड क्या है, इसका यूज़ हम किस लिए करते हैं? तो सिंपल, तो यहाँ पे आप एक फाइव बाई फाइव मैट्रिक्स का एक टेबल देख रहे हो। ओके, सो ये जो कीवर्ड है इसके लिए मैंने ये फाइव बाई फाइव मैट्रिक्स का जो टेबल है वो क्रिएट किया हुआ है। तो सबसे पहले मैं इसके रूल्स बता देती हूँ आपको और बाद में हम स्टार्ट करेंगे कि कैसे हम इस क्या टेबल को मीन्स के इस कीवर्ड को इस टेबल में फिलअप करेंगे। ठीक है, ठीक है। तो first of all first rules ये आए, आएगा कि हमारा जो कीवर्ड है वो हमें इस सेल में यानी कि ये जो टेबल के सेल है उसमें ऑक्यूपाई करना है। तो कैसे करना है, तो मैं मैसेज डालती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि कैसे डालना है। तो हमारा ये जो कीवर्ड है वो हमें row wise left to right हमें ये जो कीवर्ड दिया हुआ है वो इस सेल में ऑक्यूपाई करना है। तो M O N A R C H Y, okay. एक काम हमारा पहला जो स्टेप था वो कंप्लीट हो गया कि ये जो कीवर्ड था वो मैंने उसमें row wise left to right मैंने ऑक्यूपाई किए। ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो टेबल के जो बाकी बचे हुए सेल है तो उसमें हमें क्या डालना है। ओके, तो सो let's start. मैं आपको बताती हूँ कि इस बाकी हुए जो सेल्स है टेबल के उसमें क्या डालना है। ठीक है, तो टोटल हमारे जो अल्फ़ाबेटिकल वर्ड होते हैं वो कितने हैं, हमारे टोटल अल्फ़ाबेटिकल वर्ड कितने हैं, ट्वेंटी सिक्स है। ओके, सो ये जो ट्वेंटी सिक्स वर्ड है, अल्फ़ाबेटिकल जो वर्ड है, उसे हमें इसमें डालना है। पर कैसे डालना है, सो उसका भी मैं आपको बता देती हूँ कि जो बाकी ऑलरेडी मैंने यहाँ पे जो ये मोनार्ची के जो वर्ड थे वो टोटल कितने थे, एट थे। रिमेनिंग कितने बचे, ट्वेंटी सिक्स में से एट तो मैंने यहाँ पे डाल दिए, रिमेनिंग कितने बचे तो एटीन। अब ए एटीन को मुझे वन बाय वन करके ए जो बाकी हुए जो सेल है टेबल में उसमें ऑक्यूपाई करना है। अब आप सोच रहे होंगे कि फाइव बाय फाइव मैट्रिक्स का टेबल लिया है तो ये ट्वेंटी फाइव सेल हुए तो ट्वेंटी सिक्स है, तो मैं कैसे डालूंगी? तो मैं आपको बता देती हूँ कि उसका रूल्स है कि इस टेबल का PLAYFAIR CIPHER TECHNIQUE का कि हम टेबल के एक ही सेल में एक ही अल्फ़ाबेटिकल वर्ड डालेंगे, कोई भी दो एक टेबल मीन्स के जो टेबल के सेल में हम दो अल्फ़ाबेटिकल वर्ड नहीं डालेंगे, ये उसका रूल्स है PLAYFAIR का। ओके, दूसरा रूल्स ये आता है कि कीवर्ड के अंदर हमने जो भी कीवर्ड यहाँ पे डाले हैं उसके सिवाय यानी कि जो रिमेनिंग है वो ही इसमें हमें डालने हैं। यानी कि ये जो एम आ गया है तो दूसरी बार हमें एक ही वर्ड इसमें रिपीट नहीं करना है। ओके, यानी कि इस टेबल में एक वर्ड हम दूसरी बार रिपीट नहीं करते, इस ए टेबल की एक यूनिकनेस है। ओके, फॉर एग्जाम्पल के सपोज के यहाँ पे मैंने ओ ओ लिखा है, तो दूसरी बार जब मैं यहाँ पे ओ नहीं डालूँगी, ये ए टेबल की यूनिकनेस है, यानी कि रिमेनिंग ही जो अल्फाबेट अल्फाबेटिकल वर्ड्स है वो हमें इसमें डालना है। तो मैं अब दूसरा काम ये करूँगी, जो रिमेनिंग जो वर्ड बचे हुए हैं वो इसमें मैं डालूँगी। ठीक है, तो कौन कौन से बचे हुए, ए आ गया है तो बी, सी आ गया है तो मैं डी लिखूंगी, फिर ई, एफ, जी, एच आ गया है तो मैं आई लिखूंगी, फिर के, फिर आएगा एल, एम, एन, ओ आ गया है तो मैं पी लिखूंगी, आर आ गया है तो मैं क्यू लिखूंगी, फिर S, T, U, V, W, Y आ गया है तो मैं एक्स डालूंगी और लास्ट में जेड। ओके, अब आप सोच रहे होंगे कि जे तो रह गया है, तो आपने देखा कि एक जो मैंने जो कीवर्ड के अंदर जो वर्ड आ गए थे उसमें मैंने दूसरी बार रिपीट नहीं किए, वो इस टेबल की यूनिकनेस है, यानी कि कीवर्ड के दिए हुए हुए अल्फ़ाबेट के अलावा जितने भी अल्फ़ाबेट बचते हैं वो आपको वन बाय वन इस कॉलम में, यानी कि जो रो की जो टेबल की जो सेल है उसमें डालना है। ओके, अब आप सोच रहे होंगे तो जे तो कीवर्ड में भी नहीं था और मैंने भी नहीं डाला, तो जे क्यों, जे कहा गया, तो जे है मैं यहाँ पे डालूंगी, कहाँ पे डालूंगी, यहाँ पे। क्यों डालूंगी, किस लिए डालूंगी, तो आप सोच रहे होंगे कि पहले तो आपने बताया कि टेबल के एक ही सेल में एक ही अल्फ़ाबेट डालना है, दो नहीं डालना है, तो आपने तो यहाँ दो डाले हैं, तो क्यों डालेंगे? तो मैं आपको बताती हूँ कि PLAYFAIR CIPHER TECHNIQUE में एक रूल्स है कि आई के साथ हमेशा जे ही जाएगा, दूसरा कोई भी अल्फ़ाबेटिकल वर्ड्स नहीं जाएगा। ओके, तो कैसे, तो फॉर एग्जाम्पल जे यहाँ से मैं हटा लेती हूँ और मैं जे को यहाँ पे टेबल के बाहर रख देती हूँ। ठीक है, तो आप देख रहे होंगे कि मैं सपोज यहाँ से जे हटा लेती हूँ और टेबल के बाहर रखती हूँ, तो सिर्फ यहाँ पे आई ही बचता है। तो इस जे को आई के साथ जाने के लिए PLAYFAIR CIPHER TECHNIQUE क्या कहता है? सो PLAYFAIR CIPHER TECHNIQUE ये कहता है कि जे को आई के साथ जाना है तो पहले उसे कट करना होगा, फिर वो आई के साथ जाएगा। सो आप, आप सोचो कि अपने आप देखेंगे कि सपोज मैं ये जे इस तरह से लिखती हूँ तो मैं उसे कट करती हूँ तो आई जैसा दिखता है और कट नहीं करती हूँ तो कंप्लीट जे दिखता है। सो कट करने से वो आई जैसा दिखेगा, इसलिए ये हमेशा आई के साथ ही जाएगा। कोई कोई भी आप कीवर्ड आपको दे, कोई भी मैसेज आपको दे, हमेशा आई के साथ जे ही जाएगा। सपोज के यहाँ पे कोई भी आप वर्ड ले लेते हो, कीवर्ड में जे आ जाता है, फिर भी आप यहाँ पे आई लिखोगे, ये उसका रूल्स है। ओके, सो स्टूडेंट यहाँ तक आपको पता चल गया होगा कि टेबल कैसे क्रिएट करते हैं, मैसेज जो, जो कीवर्ड है उसको कैसे टेबल के अंदर फिलअप करते हैं। ओके, सो let's start. अब हम देखते हैं कि जो हमारा मैसेज है उसे डीकम्पोज कैसे करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारा ये है कि कीवर्ड को तो मैंने यहाँ पे टेबल लेके फाइव बाई फाइव मैट्रिक्स का टेबल लेके यहाँ पे डीकम्पोज कर दिया। ओके, यानी कि ऑक्यूपाई मैंने यहाँ पे कर दिया है, तो कीवर्ड का जो वर्क था वो मैंने कंप्लीट कर दिया है। अब बचा मैसेज, तो मैसेज को हम जो है वो डीकम्पोज करना है, पर कैसे करना है वो जानेंगे। ओके, सपोज मेरा जो मैसेज है वो जाज है, ठीक है, ये मैसेज मेरा है वो जाज है। ओके, अब अब हम मैसेज के रूल्स जान लेते हैं। मैंने आपको पहले ही बताया कि PLAYFAIR TECHNIQUE को रूल्स के हिसाब से हमें एक्सप्लेन करना है, तो हर एक के लिए रूल्स होगा, उसी हिसाब से हमें कंडक्ट करना है। मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ पे मैंने PLAYFAIR CIPHER के बेसिक कॉन्सेप्ट ही मैं ही बताऊंगी पहले पार्ट में। पहले पार्ट में मैं सिर्फ इतना ही बताऊंगी कि कीवर्ड को टेबल के अंदर कैसे डालते हैं, उसे किस तरह से यूज़ किया जाता है, मैसेज को कैसे डिकम्पोज करते हैं, ठीक है। और दूसरे पार्ट में हम जानेंगे जो हमें मैसेज यानी कि जो प्लेन टेक्स्ट दिया हुआ है और जो कीवर्ड दिया हुआ है उससे हमें साइफर टेक्स्ट में कैसे कन्वर्ट करना है और साइफर टेक्स्ट का मैसेज कैसे आता है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। सिर्फ यहाँ पे हमें PLAYFAIR का बेसिक कॉन्सेप्ट ही देखना है, ठीक है। सो, यहाँ पे मैंने मैसेज चार्ज लिया हुआ है और दूसरा मैसेज मैं यहाँ पे ले लेती हूँ ग्रीन।
ठीक है? सो ये जो मैसेज लिए हुए हैं उसे हमें पहले दो दो अल्फाबेटिकल वर्ड में लेके उसकी पेयर बनानी है, यानी कि दो दो अल्फ़ाबेट लेके उसे डीकम्पोज करना है, यानी कि उसके दो अल्फ़ाबेट लेके पेयर बनानी है, आप कुछ भी कह सकते हो। सपोज यहाँ की कितने हैं, फोर है, तो यहाँ पे मैं लिखूंगी जेड ए। सो सपोज पहला ए आएगा तो ए दो वर्ड है पर मैं उसे साथ में लूँगी तो एक ही पेयर बचे बनेगी, ठीक है। अब मैं दो लूँगी तो फिर कुछ नहीं बचेगा। पर यहाँ पे रूल्स हैं कि जब भी मैसेज में दो बार यानी कि दो बार एक ही अल्फ़ाबेटिकल रिपीट होता है तब पहले वाले अल्फ़ाबेट को हमें उठा के उसके साथ एक्स लगा के उसकी हम पेयर बनाते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या किया कि जेड था और उसके पीछे भी जेड था, तो दो बार रिपीट होता था, तो दो बार रिपीट होते हैं तो पहले वाला जो अल्फ़ाबेटिकल है उसे उठा के यानी कि उसके पीछे मुझे एक्स लगा के उसकी एक पेयर बनानी है, ठीक है। अब ए जेड बचा तो उस जेड के पीछे मैं क्या डालूंगी? सो सिंपल यहाँ पे आप देख रहे हो कि इस जेड के पीछे ब्लैंक है, यानी कि कोई भी अल्फ़ाबेटिकल वर्ड नहीं है, ये सिर्फ अकेला है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, उसके साथ भी एक्स लगा के उसकी पैर बनाऊंगी, ठीक है। तो कितने वर्ड थे, टोटल फोर वर्ड थे, उसके लिए मैंने कितनी पेयर बनाई, टोटल थ्री पेयर बनाई, ठीक है। अब आप सोचेंगे कि ये मैसेज ग्रीन है, तो मैं दूसरे एग्जांपल थ्रू समझ बताती हूँ तो आपको ज़्यादा आइडिया आएगा। सपोज कि ये ग्रीन है, ठीक है, तो क्या बनेगी, ए उसकी पेयर बनेगी, दो अल्फाबेटिकल की एक पेयर बनेगी, यानी कि जी आर। अब ये दोनों सेम है और ये अकेला है, तो मैंने आपको पहले ही बताया कि जब एक ही अल्फाबेटिकल दो बार रिपीट होता है तो पहले वाले के उठा के उसके पीछे एक्स लगा देते हैं और दूसरे वाले को ई एन। तो इसमें डिफरेंस कितना आया, तो थोड़ा सा ही। तो दोनों ही सेम थे तो दोनों में ही मैंने पहला जेड और ई उठा लिया दोनों में से और मैंने उसके पीछे एक्स लगा दिया, ओके। पर इसमें क्या था, उसके पीछे कोई भी अल्फाबेटिकल वर्ड नहीं था, इसलिए मुझे उसके पीछे एक्स लगाना पड़ा। पर इसमें क्या हुआ कि इस ई के पीछे एन था तो मुझे उसमें एक्स नहीं लगाना पड़ा और मैंने उसको पीछे एन लगा दिया। सिर्फ इतना ही डिफरेंस है दोनों में, ठीक है। सो स्टूडेंट, यहाँ पे मैंने सिर्फ आपको आपने जो मैसेज दिया था, जो कीवर्ड दिया था, उसको कैसे हम टेबल में और उस कीवर्ड को कैसे टेबल में ऑक्यूपाई करते हैं और मैसेज को हम कैसे डीकम्पोज करते हैं, इतना ही मैंने PLAYFAIR TECHNIQUE के बारे में आपको बताया है और PLAYFAIR TECHNIQUE कैसे वर्क करती है, ठीक है। दूसरे सेशन में यानी कि पार्ट 2 PLAYFAIR TECHNIQUE में हम देखेंगे कि जब टेबल के अंदर एक ही रो और कॉलम में एक ही वर्ड आपके कीवर्ड के आ जाते हैं तो उसके CIPHER TEXT का आंसर क्या आता है वो हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे, ठीक है। और आपको एक बार फिर से बता देती हूँ कि आपको इसके रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट डाल के मुझे आप पूछ सकते हैं।